अलो दोस्तों शेडी मूर में आपका स्वागत है पैसाथवी वीपेस से परंभिक परिक्षा आपका नोटिफिकेशन आ चुका है और बहुत जल्द एक दो दिन में आप फॉर्म ये अपलाई करने लगेंगे ठीक पॉर्म का जो सीट पूरा जो अबर ओल हम लोग शीट मिलाकर चल रहे हैं पिछले साल से कम है इसमें जो है चारसो चौंगती सीट है आज हम लोग जो बात करने वाले हैं वो आपके स्लेबस के बारे में देखेंगे कि स्लेबस क्या होने वाला है बहुत दिनों से यह खबर आ जो अभी भरिएगा तो इसमें क्या क्या मुख बात को ध्यान में रखिए यह भी आपको जानना जरूरी है जल्दिबाजी में लोग फंट भर देते हैं अगर गलत कर देते हैं तो बाद में जाकर चठी जाते है यहां देके परमभीक परिक्षा का जो स्लेबस है इसमें सा लिया जाएगा जैसे पिछले बार लिया गया था इसमें देखिए परमभिक परिक्षा में समान विज्ञान राष्टी अंतराष्टी मोहत्वे के समय से घटना है जिसे करेंट अफेर बोलते भारत का इतिहास तता बिहार का इतिहास के प्रमुख भी से स्ताय क्या है समान ने बिहार के प्रमुख भगोलिक प्रभाग तथा यहां के महतपूर नदिया यह सब आपका सलेबस है जो फस्ट यह है देवर्टो वाला में यही सब आएगा राज बिवस्था आएगा जो पोलिटिकल साइंस से अगर वो कभर करना है तो या तो टूल तक NCRT पढ़ साथ में हम लोग कोशन भी देखेंगे अब से श्टार्ट हो जाएगा आपका अजादी के पश्यात बिहार के अर्थ बिवस्था के प्रमुख परिवर्थन अभी जो लेटेश्ट अर्थ बिवस्था में जैसा भी बजट पास हुआ है अभी बजट से डाइरेक्ट कोशन बजट से निकाल कर आजाते हैं बिहार पर क्या उसका परभाव पड़ेगा या बिहार के भी बजट जब पेस होता है बिहार के बजट से भी कुशन आता है ठीक इस बात को ध्यान में रखिएगा यह एकनोमिक्स पोर्शन और कोरेंट फिर मिला कर दिया जाता है यहां पर 10 कुशन दिया जाते हैं यहां पर देखिए साफ साफ दिया हुआ है पि बिहार की योगदान और समान यहां पर देखिए योगिता जाचने के अफे इस बात को ध्यान मर किया अब परम्भी परिश्चा यह परम परिक्षय के लिए बिए इसे फोन ड़िएगा भी फोन डाल अनुशुचित जाती अनुशुचित जन जाती महिलाव और निशक्ता से गरस्त दिव्यांग जिसे हम हैंडिकेप उमिदवारों के लिए 32% अहरताय प्राप्त करना अनिवार होगा मिंस कि आपके 32% लाना इनको लाना ही उसके बाद ही कठब बनेगा ठीकते यह कम से कम मिनिम अपको जिसमें ज्यादा नौलेज है अच्छे से आप तैयारी करें उसके तो आप भर सकते हैं ठीक मात्र आपको परिक्षा में क्या होना चाहिए आपको जो एडूकेशन अपना क्वालिफिकेशन होना चाहिए वह गर्जूएशन होना चाहिए इसमें से आपको एक बेकल वहीं डालना है ठीक यह नहीं कि इसमें हमाली जोगरोफी चुल लिए तो मुख परिक्षा में आप सोच रहें कि हितिहास चुल लेंगे ऐसा नहीं होगा आप ओबर ओल जोगरोफी ही आपका ऑप्शनल भी से हो जाएगा तो इसको कोड एकोडिंग तो कोड ध्यान से भरन अब्लोड कर सकते हैं यह आपका सरेबस है देख सकते हैं जोहें जो होना जाओ इसमें उत्रीं होना जरूरी है यहां पर आप देख सकते हैं कि यहांus यह थिक इस बात को ध्यान में रखेंगे यहां पर देखेंगे फिर से देख लिते हम लोग परमभी के महज जाच परिक्षा होगी जिसके अधार पर मुख परिक्षा है तो में द्वारों के चैन किया जाएगा अथा इसमें प्राप्त अंकुक का मुख परिक्षा से कोई नह नहीं होता है और आपको क्या है यहां पर दखिए आपको हिंदी में 30 परसंत लाना अनिवार होता है तो आपका मुख परिक्षा कोई पेपर जाच नहीं होता है पहले हिंदी में देखा जाता है आप पास होगे तभी अगला पेपर आपका जाच होता है ठीक तो यह मेगा सुची निर्धारन में इसका कोई महत्वे नहीं रहता है इसमें मात्र पासिंग है जैसी यूपीस्टी का स्लेबस है उस कोडिंग वह से ही है ठीक अच्छिक बिच ध्यान में रखिएगा और यहां पर देख सकते हैं इसमें भी कोड दिया हुआ है और उसमें भी दिया हुआ था ठीक अब हम लोग देख लेते हैं परमभिक जो यहां पर एक लाश्ट होता है कि आपका इंट्रिव्यू होता है बेक्तिकत परिक्षड होता है यह 120 अंकु का समासिघटना भास की इतिहास है और यह सब का सिलबस में समानने भूगोल का भी देख सकते है कि विहार और आपका बिहार रोच चरिएंगे कि बंच ऊसका है या यहां पर देखेंगे यह वाक के बिन्यास जो आएंगे वह 25 नमबर के आएंगे यह टोटल मिलाकर आपका हो जाता है यह पर देख सकते हैं कि परागराफ वाला कोशन पाईचाट वाला कोशन आता है जो पत्र टू है उसे भी कोशन बनते भारतिय राज ववास्ता भारतिय अर्थ ववास्ता और भुगोल से और भारत के विकास में विज्ञान और पद्धोगकी की भूमिका यह पेपर टू का है स्लेबस यहां पर डिटेल आप देख सकते हैं कि इसमें डिटेल अगर आपको देखना होगा पेपर वन और पेपर टू का पेपर जो थर्ड होगा उसका एकचिक होगा मालीजे आपका कोई एकचिक बिसाई जैचे क्रीशी का यह स्लेबस है वह इसी अलग-अलग स्लेबस दिया हुआ है इसमें एकचिक बिसाई में कोई परवर्तन नहीं होता है क्योंकि यह पटना को तीन वर्सी जो गर्जूएशन होता है वहीं उसका सलेबस होता है तो यह आप दिहान से देख सकते हैं और यहां से अब पता कर सकते हैं कि अभी से ही आपको प्रमभिक के साथ स प्रमभित परिक्षण क्या होता है कि बस बस तो निष्ट गोला रंकर आ जाना है आपको तो उसके लिए भी आपको नॉलेच आहिए इंटर्भीव में आपका प्वेगतिकत्ट परिक्षड भी रिखा आपका बहुत धन्यवाद